हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, दिस संजय। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप अपना CTET original और Duplicate marksheet और सर्टिफिकेट्स को DigiLocker से कैसे डाउनलोड कर सकते हो। पहले CTET and TET qualification का Validity 7 इयर्स हुआ करता था, लेकिन 2021 में NCTE ने एक notification निकाला कि अब ये qualification जो है वो lifetime के लिए वैलिड रहेगा। तो इस notification का मतलब ये है कि candidates जिन्होंने exam लिया 2011, 12 और 13 में, जिनका Validity जो है वो 2019, 2020 और 2021 में एक्सपायर हो चुका था, उसका भी अब Validity एक्सटेंड करके lifetime किया गया है। CBSE ने ये क्लैरिफिकेशन भी दिया है कि वो किसी भी कैंडिडेट के लिए नया मार्क स्टेटमेंट या Eligibility certificate नहीं देंगे, उन candidates के लिए भी नहीं जिनके सर्टिफिकेशन एक्सपायर हो गए थे और अब रिन्यू हो गया है। 2018 में CBSE ने एक notification दिया था कि 2018 December exam onwards किसी भी कैंडिडेट के लिए वो Printed marksheets और सर्टिफिकेट्स इशू नहीं करेंगे और ये डॉक्यूमेंट्स जो है वो सिर्फ digital format में अवेलेबल होंगे DigiLocker अकाउंट के थ्रू। तो अब आप अपने CTET documents यानी कि अपना मार्कशीट और Eligibility certificate को कैसे ले सकते हैं? वेल, ये डिपेंड करता है कि आपने exam कब लिया था। या तो आपने exam लिया है 2011 टू 2016 के बीच में, या फिर 2018 या उसके बाद में। 2017 यहाँ पे मेंशन नहीं है क्योंकि CTET exam 2017 में कंडक्ट नहीं किया गया था। अगर आपने 2011 से 2016 के बीच में CTET exam लिया था तो आपको Printed hard-copy documents मिलेंगे DADS system के थ्रू, यानी कि Duplicate Academic Document System के थ्रू। इसके बारे में मैं आगे एक्सप्लेन करूंगा। अगर आपने 2018 या उसके बाद में CTET exam लिया था तो आपको अपने डॉक्यूमेंट्स जो है वो digital format में मिलेंगे DigiLocker के थ्रू। तो ये DigiLocker आखिर है क्या? वेल, DigiLocker एक प्लेटफॉर्म है जिसे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने डेवलप कराया है और इस प्लेटफॉर्म के थ्रू आप अलग-अलग तरह के डॉक्यूमेंट्स को डाउनलोड कर सकते हो। ये गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस भी यूज़ कर रहे हैं और आजकल बहुत सारे प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशंस भी अपने डॉक्यूमेंट्स को अवेलेबल करने के लिए DigiLocker का इस्तेमाल कर रहे हैं। और DigiLocker जो है वो एक कॉम्प्रहेंसिव सिस्टम है, यानी ये एक वेबसाइट की तरह अवेलेबल है और ये एक ऐप की तरह अवेलेबल है ऑन गूगल प्ले स्टोर और ये एप्पल ऐप स्टोर में भी है। यानी कि आप DigiLocker को और अपने डॉक्यूमेंट्स को एक्सेस करने के लिए अपना लैपटॉप या डेस्कटॉप का इस्तेमाल कर सकते हो, अपने एंड्रॉयड फ़ोन या टैबलेट या फिर अपना एप्पल आईफोन या फिर आईपैड का भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो DigiLocker में आपको किस तरह के डॉक्यूमेंट्स मिल जाएंगे? वेल, DigiLocker के थ्रू आप आधार कार्ड को डाउनलोड कर सकते हो और जहाँ पे भी आपको आधार कार्ड का फिजिकल कॉपी यूज़ करना है आप DigiLocker के थ्रू ये digital कॉपी आप यूज़ कर सकते हो। अपना कोविड नाइन्टीन वैक्सीनेशन, ड्राइविंग लाइसेंस, अलग-अलग तरह के marksheet, ration card, vehicle registration, vehicle insurance और कुछ बैंक्स और कॉलेजेस के डॉक्यूमेंट्स जैसे कि बैंक स्टेटमेंट्स, कॉलेज के मार्कशीट्स और अलग-अलग तरह के इंश्योरेंस एजेंसीज के इंश्योरेंस सर्टिफिकेट्स, तो ये सारे तरह के डॉक्यूमेंट्स जो है वो DigiLocker में आपको मिल जाएंगे। तो अब देखते हैं कि आप DigiLocker के थ्रू अपने CTET documents को कैसे डाउनलोड कर सकते हो अगर आपने 2018 या उसके बाद में CTET exam लिया है।
और हाँ, शुरू करने से पहले एक छोटा सा कॉशन कि जब आप DigiLocker का वेबसाइट या फिर ऐप्स यूज़ करोगे तो आपको थोड़े स्क्रीन्स अलग दिख सकते हैं, क्योंकि ये वेबसाइट्स और ऐप्स जो है वो कॉन्स्टेंटली अपडेट हो रहे हैं और हो सकता है कि वो कुछ स्क्रीन्स को चेंज कर दें, लेकिन जो मेन प्रोसेस और डिटेल्स है वो चेंज नहीं होंगे। जैसे मैंने पहले एक्सप्लेन किया था, आपको DigiLocker एक्सेस करने के लिए डायरेक्टली उनके वेबसाइट पर जा सकते हो जिसका यूआरएल आपको स्क्रीन पर दिख रहा है, या फिर आप DigiLocker ऐप को अपने एंड्रॉयड मोबाइल या फिर टैबलेट पे गूगल प्ले स्टोर के थ्रू आप डाउनलोड कर सकते हो, या फिर अगर आपके पास आईफोन या फिर आईपैड है तो ये सेम ऐप जो है वो ऐप स्टोर से आप इंस्टॉल कर सकते हो। प्ले स्टोर या फिर ऐप स्टोर से ऐप इंस्टॉल करने से पहले एक बार उसका लोगो चेक कर लीजिए ताकि वो ऑफिशियल लोगो से मैच करना चाहिए और आप करेक्ट एप्लीकेशन इंस्टॉल कर रहे हो। इंस्टॉलेशन के बाद जब आप उसे ओपन करते हो तो वो आपको कुछ वेलकम स्क्रीन्स दिखाएगा और फिर आप अपना प्रिफर्ड लैंग्वेज चूज़ कर सकते हो। DigiLocker आपके आइडेंटिफिकेशन को ऑथेंटिकेट करने के लिए आधार डेटाबेस का यूज़ करता है। इसका मतलब है कि आप रजिस्ट्रेशन फॉर्म में जो भी डिटेल्स डाल रहे हो वो आधार से मैच करने चाहिए, यानी कि आपका नाम, डेट ऑफ बर्थ और मोबाइल नंबर वही होने चाहिए जो आपने आधार डेटाबेस में डाले हुए हैं। इस स्टेज में आपको बिना आधार के भी ये सिस्टम आपको लॉगिन करने अलाउ करता है, लेकिन कोई भी डॉक्यूमेंट डाउनलोड करने के लिए फिर से ये आधार नंबर पूछेगा। तो अच्छा है कि अब इनिशियल रजिस्ट्रेशन स्टेज में ही आप आधार नंबर भी डाल के कंप्लीटली उसको ऑथेंटिकेट कर लीजिए विथ ओटीपी। और जो भी छः डिजिट नंबर आप six digit security pin field में डालोगे वो आपका पासवर्ड बन जाएगा। रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करने के बाद आपको स्क्रीन के नीचे वाले हिस्से में जो सर्च बटन दिख रहा है उसको दबाना है, या फिर जो मेन स्क्रीन में सर्च ऑप्शन दिख रहा है उसका इस्तेमाल करना है। अगर आप टीचर वर्ड डाल के सर्च करेंगे तो आपको दो ऑप्शंस मिलेंगे, एक Eligibility certificate के लिए और दूसरा मार्क्स कार्ड के लिए। अगले स्क्रीन में आपको अपना नाम एंटर करना है एज पर आधार कार्ड, फिर CTET का रोल नंबर एंटर करना है और जो year and month of the exam, यानी कि जब आपने CTET exam लिया था वो आपको ड्रॉप डाउन बॉक्स में सेलेक्ट करना है। डाउनलोड प्रोसेस कंप्लीट करने के बाद ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपके मोबाइल में डाउनलोड हो जाएंगे और आप इनको जब चाहे एक्सेस कर सकते हो। आपको सिर्फ जो इश्यूड बटन है स्क्रीन के नीचे वाले हिस्से में उसको दबाना है और जो भी डॉक्यूमेंट्स आपने डाउनलोड किए हैं वो आपको एक लिस्ट में मिल जाएंगे और इन डॉक्यूमेंट्स को आप व्यू कर सकते हो, इनको शेयर कर सकते हो थ्रू ईमेल, व्हाट्सएप, टेलीग्राम और इनके पीडीएफ डॉक्यूमेंट भी आप डाउनलोड कर सकते हो ताकि अगर आपको इसका प्रिंट आउट निकालना है तो वो भी ईजिली हो जाएगा। अगर आपने 2011 टू 2016 के बीच में CTET exam लिया था तो आपको DADS system के थ्रू जाना है, यानी कि CBSE का जो Duplicate Academic Document System है उसके थ्रू आपके सर्टिफिकेट और मार्कशीट के हार्ड कॉपी आपको मिल जाएंगे।
DADS एक वेबसाइट है जिसका लिंक आपको स्क्रीन पे दिख रहा है और आप गूगल का भी इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आप C B S E D A D S search करोगे तो आपको लेटेस्ट लिंक मिल जाएगा। जब आप DADS website को एंटर करोगे तो आपको कई सारे बटन्स दिखेंगे। उनमें से एक बटन बोलेगा Printed डॉक्यूमेंट CTET और एक फ़ीस भी मेंशन्ड है वहाँ पे जो आपको पे करना है आपके CTET documents के हार्ड कॉपीज़ को मंगवाने के लिए। अगले स्क्रीन में आपको अपना रोल नंबर, नेम और पासिंग मंथ और ईयर जो है वो एंटर करना है as per your CTET hall ticket और फ़ी पे करने के बाद ये डॉक्यूमेंट्स आपको डिस्पैच किए जाएंगे। आपके CTET documents के रिक्वेस्ट करने का प्रोसेस कंप्लीट करने के बाद आप जब भी चाहो आप अपने एप्लीकेशन का स्टेटस ट्रैक कर सकते हो DADS website में। उसके लिए भी एक ऑप्शन दिया गया है मेन स्क्रीन में, जिसे क्लिक करने से आपको पता चलता है कि आपका एप्लीकेशन अभी किस स्टेज में है। तो ये था एक ब्रीफ एक्सप्लेनेशन आपके CTET documents को ऑब्टेन करने के लिए। अगर आपने 2011 टू 2016 के बीच में एग्जाम लिया हुआ है तो आपके Printed डॉक्यूमेंट्स अवेलेबल होंगे DADS system के थ्रू, और आपने 2018 या उसके बाद में CTET exam लिया था तो आपके डॉक्यूमेंट्स digital format में अवेलेबल होंगे DigiLocker के थ्रू। अगर आपके कुछ क्वेश्चंस, कमेंट्स या फीडबैक है तो आप नीचे उन्हें पोस्ट कर सकते हैं और मैं आपसे फिर से मिलता हूँ जल्द ही अगले वीडियो में।